नमस्कार, मैं हूं आपके साथ Rohit Tiwari. Dil Ki Baat Dil Se के इस खास एपिसोड में आप सभी का स्वागत है। और आज बहुत ही एनर्जेटिक पर्सनालिटी को आपसे मिलवाने जा रहा हूं, जिनके बारे में कहा जाता है कि ये bjp के फायर ब्रांड नेता हैं, अपने बड़े बोल के लिए जाने जाते हैं। मुझे लगता है किसी से दब के नहीं बात करते हैं, इसलिए आज वो जो भी बोलेंगे वो दिल से बोलेंगे, क्योंकि ये एपिसोड ही है Dil Ki Baat Dil Se. तो स्वागत कीजिए, मेरे साथ हैं आज उत्तर प्रदेश सरकार में मंत्री Thakur Raghuraj Singh जी।
धन्यवाद।
अलीगढ़ से आप आते हैं, अलीगढ़ आपकी पृष्ठभूमि रही है, आरएसएस के बहुत दिनों तक कार्यकर्ता के रूप में आपने काम किया, आज भी अपने आप को कार्यकर्ता ही बोलते हैं।
जी।
तो बहुत बहुत स्वागत है Navtej TV के इस खास कार्यक्रम में।
बिल्कुल, धन्यवाद।
और ये कार्यक्रम मंत्री जी है कि Dil Ki Baat Dil Se, तो मुझे लगता है आज जो भी आप बोलेंगे वो दिल से बोलेंगे।
जी। बिल्कुल दिल से ही बोलता हूँ मैं। मैं मैं बेबाक बोलता हूँ, मेरा कभी मैंने कोई लुका छुपी नहीं की।
वैसे भी आ, आज तक। तो अब आप बताइए कि आपकी राजनीतिक पृष्ठभूमि की शुरुआत कहाँ से हुई?
मेरी राजनीतिक पृष्ठभूमि 1984 में मैंने प्रथम वर्ष आरएसएस की ओटीसी की थी।
ओके।
वहीं से मैं संगठन मंत्री के नाते युवा मोर्चे में संगठन मंत्री रहा, प्रचारक के नाते मैंने काम प्रारंभ किया था। और वहीं से काम करते करते 2002 में फिर मुझे जिलाध्यक्ष बना दिया, प्रदेश संगठन मंत्री से जिलाध्यक्ष बना दिया।
अच्छा।
क्यों आदरणीय कल्याण सिंह जी पार्टी छोड़ गए थे अटल जी और उनके आपसी विवाद के कारण, तो उनको निकाल दिया गया था, तो मुझे अलीगढ़ का जिलाध्यक्ष बनाया, जिसमें आदरणीय योगी जी वर्तमान में जो मुख्यमंत्री, हम और वो दोनों 24 घंटे गिरफ्तार हुए। और 2006 में hindu मुसलमान का झगड़ा हुआ, तो वहाँ पर बसपा और सपा की गवर्नमेंट थी, तो ये लोग केवल मुस्लिमों को दाना पानी देते थे, राशन देते थे और हिंदुओं को नहीं देते थे। इस कारण झगड़ा हुआ। झगड़ा हुआ तो हमारे लोग भी वहाँ हताहत हुए, कुछ गिरफ्तार हुए। लेकिन आदरणीय योगी जी ने उसी में फिर एंट्री की। योगी जी आए तो बोले उन्होंने कि न्याय होना चाहिए। आदरणीय मुलायम सिंह जी मुख्यमंत्री क्रूर शासक थे, तो उन्होंने हम दोनों को गिरफ्तार करके पुलिस लाइन में 24 घंटे रखा था।
राइट।
साथ साथ रहे हम और आदरणीय योगी जी। तो ऐसी स्थिति में मैंने परिस्थिति बस काम किया है पार्टी के लिए, और मैंने कभी पार्टी नहीं छोड़ी, क्योंकि मेरे लिए मुझसे बड़ा दल, दल से बड़ा देश, ये हमारी सोच और ये हमारी भावना है। क्योंकि संघ पृष्ठभूमि में यही सिखाया जाता है कि आप कुछ नहीं हैं, आपसे बड़ा दल और दल से बड़ा देश, क्योंकि देश है तो दल है, दल है तो हम हैं, नहीं तो हमको कौन पूछेगा। तो इस कारण हम में और अन्य पार्टियों में अंतर यही है।
बिल्कुल।
उनमें क्या है, अगर हम हैं तो दल है, उनकी सोच ये है, लेकिन हमारी भिन्न सोच है। इसलिए difference of a party BJP को कहा जाता है, क्योंकि हम लोग कैडर मास बेस्ड पार्टी है। भारत में यही एक ऐसी पार्टी है, स्वदेशी पार्टी है, कैडर मास बेस्ड पार्टी है।
राइट।
तो इस कारण मेरा संघ से जुड़ाव, आज भी मैं संघ का स्वयंसेवक हूँ। विभिन्न पदों पर प्रदेश संगठन मंत्री, प्रदेश महामंत्री, प्रदेश उपाध्यक्ष, सभी विभिन्न, केवल प्रदेश अध्यक्ष उत्तर प्रदेश का नहीं बन पाए, वो परिस्थितियाँ बस होता है ये सब चीज़ें, बाकी सब पदों पर उत्तर प्रदेश में रहा हूँ। राष्ट्र में मैं किसान मोर्चे में राष्ट्रीय मंत्री रहा हूँ और ऐसे करके मुझे जहाँ भी आठ स्टेटों में मैंने चुनाव भी लड़ाया है। उड़ीसा में लड़ाया है, हरियाणा में लड़ाया है, पंजाब में लड़ाया है, गुजरात में लड़ाया। आदरणीय मोदी जी जब संगठन मंत्री थे 1995 में, तो उनके साथ भी मैंने राजकोट में चुनाव लड़ाया। मुझे आठ भाषाओं का ज्ञान है, गुजराती, मराठी, हिंदी, अंग्रेजी और सिंधी, कच्छी, पंजाबी, ऐसे करके आठ भाषाओं को मुझको ज्ञान भी है। मैं बोलता हूँ, बखूबी लिखता भी हूँ। तो इस कारण मुझे मैंने कभी पैसे के लिए या पद के लिए राजनीति प्रारंभ नहीं की थी। मैंने जो कार्य प्रारंभ किया था देश हित में, राष्ट्र हित में, hindu हित में बात करेगा वही देश पे राज करेगा, ये मेरा नारा, हमारी पार्टी का नारा था। इस कारण पार्टी से जुड़ा। मेरे घर में कोई politics में नहीं था। मेरे घर में ग्रैंडफादर जज थे, फादर कैप्टन थे इंडियन नेवी में, तो ये सब लोग ऐसे पदों पे थे, उनका कोई राजनीति से दूर दूर तक रिश्ता नहीं था। लेकिन मैं संघ से जुड़ा। आदरणीय हमारे अलीगढ़ के विश्व हिंदू परिषद के दिनेश जी हैं, जो आजकल संरक्षक हैं विश्व हिंदू परिषद के अयोध्या में निवास कर रहे हैं, तो उन्होंने मुझे जोड़ा और अनवरत मुझे कई मौके आए कि बसपा ने मुझसे आग्रह किया कि हमारी पार्टी में, कई मौके आए सपा ने मुझसे आग्रह किया कि हमारी पार्टी में आ जाओ, लेकिन मैंने कदापि पार्टी नहीं छोड़ी।
जी जी।
मैं आइडियोलॉजी के लिए काम करता हूँ, देश के हित में, राष्ट्र के निर्माण में काम करता हूँ। ये मेरी सोच है, मेरी भावना है।
तो वहाँ से Raghuraj Singh का सफ़र शुरू हुआ और आज यहाँ तक पहुँच गया कि आप यूपी सरकार में मंत्री हैं।
जी। जी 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 जी
लेकिन आपको नहीं लगता कि जितना आपने परिश्रम किया bjp के लिए उतना आपको मिलना चाहिए, या उसमें कुछ कमी रही है?
बात ठीक करें नहीं, बिल्कुल ठीक करें आप। कभी कभी परिस्थितियां बस ऐसा हो जाता है, और क्योंकि अब मांगने से कभी कभी नहीं मिल पाता, ऐसी स्थिति है। और मैं तो इस बात को भाग्य का खेल मानता हूँ, भाग्य में जो लिखा है वही मिलेगा। यानी मैं बाहर कहीं और भी जाता और बाई the way वहाँ चुनाव हार जाता या वहाँ नहीं बन पाता, तो ये भाग्य का खेल है। कभी कभी भाग्य बुलंद होता है तो बुलंदियाँ छू जाता है आदमी।
लेकिन आप जनता की सेवा लगातार कर रहे हैं।
मैं जनता की सेवा अनवरत की है मैंने, निस्वार्थ भाव से। आज भी मैं अपने अलीगढ़ गृह जनपद में जाता हूं तो दिन में एक हज़ार आदमियों से कम से कम मुलाकात होती है, मिलना जुलना होता है। उनके किसी के कलेक्टर का काम होता है, किसी का तहसीलदार का काम होता है, किसी का एस एच ओ का काम होता है, ये सब काम होते हैं राजनीतिक काम जो है उनके लिए। मैं 24 घंटे हूँ, ट्वेंटी फोर इंटू सेवन हूँ मैं।
आपने कल्याण सिंह जी का जिक्र किया और इस समय उत्तर प्रदेश में सूबे के मुख्यमंत्री भी Yogi Adityanath जी हैं, आप भी ठाकुर हैं।
जी। जी। जी।
इस समय ठाकुरों पर जंग छिड़ी हुई है। अभी मनोज झा जी ने जो बयान दिया है, एक तो दो सवाल यहाँ पर मैं पूछूंगा।
जी।
लोग कहते हैं कि यूपी में ठाकुरवाद चल रहा है, क्या ऐसा है क्या?
जी।
चूंकि अभी जो मनोज झा ने बोला है, अब लोग ठाकुरों पर उनकी बात को हमला भी बता रहे हैं।
देखिए, मनोज झा जो हैं अधवरिया हैं, न तो वो ब्राह्मण हैं और न वो ज्ञाता हैं, वो अधवरिया, अधवरिया जिनको बोला गया जैसे खच्चर, न गधे हैं न घोड़े हैं, वैसी स्थिति मनोज झा की है, क्योंकि उनको ज्ञान नहीं है। ऐसा है ठाकुर यदि न होता, ठाकुर किसको कहा जाता उनको ये ज्ञान ही नहीं है। ठाकुर में हर फौजी ठाकुर होता था, हर फौजी ठाकुर होता था, उसको ठाकुर के रूप में काम करना पड़ता था। और आपने देखा होगा हमेशा राजा लड़ाई लड़ता था और राजा हार गया और राजा बंदी बना गया तो पूरी फौज हार गई। आज कौन लड़ता है? फौज लड़ती है। आज हमारी 15 से 20 लाख जो फौज है सरहद पे जो लगी है वो सब ठाकुर हैं, वो सब ठाकुर हैं। इसलिए मनोज झा जो है अधकचरे व्यक्ति हैं, जैसे कह देते हैं ना कि कभी न गधा रहे न घोड़े रहे, वो खिच्चर हो गए, बीच का, बीच का उनका वो सिस्टम बन गया है, उनको ज्ञान नहीं है। अब पता नहीं कैसे पढ़े हैं, मैं तो पीएचडी हूँ, पीएचडी वो भी अपने आप को कहते हैं, लेकिन मुझे नहीं लगता है कि वो, यदि वो अगर विद्वान होते तो इस बात को नहीं। भगवान राम ठाकुर थे, भगवान कृष्ण ठाकुर थे, सब ठाकुर जी के मंदिर जाते हैं। वो ये ऐसे लोग हैं अपने बाप को बाप नहीं कहते, दूसरे बाप को बाप कहते हैं। इनकी सोच, इनकी भावना, ये लोग कम्युनिस्ट माइंडेड हैं, इन्होंने इस देश की संस्कृति तोड़ी है। जैसे 28, 29, 30 जो धारा बनाई है, नेहरू ने बनाई थी कि आप गीता नहीं पढ़ा सकते, आप रामायण नहीं पढ़ा सकते, आप महाभारत नहीं पढ़ा सकते। इसरो के अभी चेयरमैन ने कहा है कि यदि हमको वेद पुराण पढ़ाए गए होते, वेद पुराण पढ़ाए गए होते तो हम नासा को फेल कर देते, क्योंकि हमारा, हम सनातन धर्मी धर्म है, लेकिन इन बेवकूफ़ों को ये पता नहीं है ये पंथ है। 4200 साल पहले यहूदी पंथ बना, 3200 साल पहले जैन पंथ बना, 2800 साल पहले बुद्धिस्ट पंथ बना, 2200 साल पहले क्रिश्चियन पंथ बना, साढ़े चौदह सौ साल पहले मुस्लिम पंथ बना, और उसके बाद 353 साल पहले खालसा पंथ बना। इनको दूसरे को बाप को बाप कहते हैं, अपने बाप को भी बाप नहीं कहने को तैयार। ये ऐसे लोग हैं, ये वोट के सौदागर हैं, ये बेईमान हैं, ये राजनीतिक बेईमान हैं कि असली इतिहास नहीं पढ़ाना चाहते, क्योंकि इन्होंने अकबर को महान बताया है, औरंगजेब को महान बताया। इन बेईमानों ने इस देश को ऐसा अधकुचला कर दिया। और आप देखिए हल्दी घाटी में किसने युद्ध लड़ा, और देखिए वियतनाम और अमेरिका में 22 साल झगड़ा चला है। वियतनाम के राष्ट्राध्यक्ष ने हिंदुस्तान के राजाओं का इतिहास पढ़ा, उसके बाद अमेरिका पर विजय पाई। तो इन बेवकूफ़ों को, इनको तो मैं क्या शब्दों का उपयोग करूं, मुझे कष्ट होता है कि बेईमान हैं कि हर व्यक्ति जो फौज में लड़ता था वो ठाकुर होता था, और ठाकुरों की बीवियां बेवा हुई और वो सती हुई। ये हाँ, ये मनोज झा के खानदान में कितने लोग जौहर हुए मुझे बता दें। एक मनोज झा का कोई इतिहास नहीं है, ऐसे लोग इतिहास को बना नहीं सकते, केवल बिगाड़ सकते हैं। ये लोग कम्युनिस्ट माइंडेड लोग हैं।
लेकिन वो तो बोल रहे हैं कि हमें अपने दिल के ठाकुरों को मारना चाहिए, हमने तो ये बात कही है।
ऐसा है ना, ऐसा अब जब लोगों में समझ में आ गई तो अब दिल के ठाकुर को मारना है। अब ये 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 तो मूर्खानंद जिसको कहा जाए, ठाकुर बिगर, आप ठाकुर जी के दर्शन करने जाते हैं, भगवान बांके बिहारी जी के दर्शन करने ठाकुर जी कहते हैं ना, कहते हैं ना भगवान राम के दर्शन करते कहते हैं ठाकुर।
हाँ, बोलते हैं, बोलते हैं ठाकुर जी की जय।
ठाकुर है त्याग, तपस्या और बलिदान। मनोज झा के परिवार ने या खानदान ने कितना त्याग किया है, कितना बलिदान किया है, कितने, इनका इतिहास निकाल लो के दिखा दो कि इनके इतिहास में इनके खानदान ने कितना, ये अधभरिया ना तो ब्राह्मण हैं और ना ये हिंदुस्तानी हैं। तो इस कारण इन्होंने ऐसा करके विद्वान ब्राह्मण कभी नहीं कह सकता। विद्वान ब्राह्मण इस देश को चलाता है। नवरत्न जो होते थे वो ब्राह्मण होते थे, आपने देख लिया होगा किसी का भी। आज भी आदरणीय मोदी जी के सोलह सलाहकार में चौदह ब्राह्मण नवरत्न हैं। लेकिन मनोज जैसे अगर हो जाएंगे तो देश को बिकवा देंगे ये लोग। ये लोग देश को बेचने वाले लोग हैं, ये लालू के भक्त हैं, इनको बेईमानी करनी है, चार सौ बीसी करनी है और देश को लूटना है। मोहम्मद गजनवी आया था, दिन में लूट के ले, ले गया, और ये ये दिन दहाड़े लूट रहे हैं। ये ये इनकी स्थिति,
लेकिन आपको नहीं लगता मंत्री जी कि जिस तरीके से सनातन पर लोग हमला करते हुए आ रहे हैं, अभी आप चूंकि सनातन की बात कर रहे हैं कि हमारे वेदों में, हमारे पुराणों में, तो लोग तो सनातन के ऊपर भी हमला करने लिए लग रहे हैं, उनको बोलते हैं कि हम इसको मिटा देंगे, सनातन को ख़त्म करने की बात हो रही है। आपने विपक्ष के नेताओं को कुष्ठ रोगी भी बताया।
इनके बाप दादाओं की हैसियत नहीं है। मुगल नहीं मिटा पाए 800 साल में, 200 साल में अंग्रेज नहीं मिटा पाए। यहाँ पर हर फौजी ठाकुर है और हर हमारा जो देश का व्यक्ति ठाकुर है, इसलिए इनके बाप दादे क्या, ये इनकी तो हैसियत क्या, इनके बाप दादे पुरखे नहीं मिटा पाए। ये Sanatan Dharma को कभी कोई मिटा नहीं पाएगा। विश्व में हम ही हम हैं, विश्व में हम ही हम हैं, हम नहीं। बाकी जगह कहाँ की ईंट कहाँ का रोड़ा, भानवती ने कुनवा जोड़ा, विश्व में ऐसी स्थिति है हमारे यहीं। देखिए आज पाकिस्तानी लड़कियाँ कहती हैं कि हमें हिंदुस्तानी लड़कों से शादी करनी चाहिए जिससे कि हमारा जीवन सिक्योर हो जाए। वहाँ पर क्या है, ढाई साल पाँच साल के बाद तीसरी शादी कर देते हैं। आप रोज देख रहे हैं, आप लोगों को टीवी में ग्यारह बजे आता है, आप लोगों के द्वारा ही आता है, उसमें मैं रोज देखता हूं। तो ऐसी स्थिति में विश्व हमारी तरफ देख रहा है। आज विश्व में देखिए आदरणीय मोदी जी को अठहत्तर परसेंट, आज विश्व का चुनाव हो जाए तो विश्व के अध्यक्ष हो जाएंगे आदरणीय मोदी जी। आज भारत का चुनाव हो जाए, पूरे नंबर एक के मुख्यमंत्री आदरणीय Yogi Adityanath जी, पूरे नंबर एक के मुख्यमंत्री जो सर्वे हुआ आप लोगों ने किया, हमने तो नहीं किया। हमने ये तो नहीं कहा कि हमारे फेवर में कर दो। तो चूंकि जो काम करेगा उसका नाम होगा, इसलिए वो लोग का, इनका कहना केवल सोच क्या है, डिवाइड एंड रूल वाली पॉलिसी। ये लोग उस दल के लोग हैं, जनता दल वगैरह, ये लूटो खाओ आंदोलन, जैसे सपा बसपा में आप आज Rajasthan की हैसियत भी वही हो गई है, जैसे उत्तर प्रदेश होता था जब सपा और बसपा में, आज Rajasthan की भी हैसियत वही है। जैसे उत्तर प्रदेश से भी गया गुजरा, रोज कताल, रोज रैप, ये जो उत्तर प्रदेश में होते थे। आज उत्तर प्रदेश में किसी माई के लाल की हैसियत नहीं है। यदि किसी ने छेड़ दिया तो शाम तक उसका यमराज इंतजार करेंगे, या तो ऊपर होगा या जेल में होगा, दो ही रास्ते हैं, तीसरा रास्ता हमारे पास कोई नहीं।
मंत्री जी, अगला सवाल लेता हूं मैं। इंडिया गठबंधन बना हुआ है, राहुल गांधी पूरे देश में घूम घूम कर लोगों से मिल रहे हैं, आपको नहीं लगता कि मोदी बनाम विपक्ष में इतना बड़ा कुनबा एक साथ में नुकसान कर सकता भारतीय जनता पार्टी?
देखिए, 420 दल आपने देखा होगा, कभी कभी आपने देखा जुआरी लोग, चाहे वो छोटा हो चाहे बड़ा हो, इकट्ठे हो जाते हैं। ये देश के जुआरी हैं, ये देश के शराबी हैं, ये देश के चोर लुटेरे हैं, ये देश के डकैत हैं, बड़े डकैत हैं, ये छोटे डकैत नहीं, सफ़ेद पोस्ट डकैत हैं। इन्होंने देश को लूटा है। मोहम्मद गजनवी भी आए, दिन में लूट के आए, ये रात भर प्लान बना के रात को चार बजे सारे ट्रक निकाल देते हैं। इनके स्विस बैंकों में जो पैसा धन जमा है, इन्होंने जो congress ने जो किया है इस देश में कि हिंदुओं के लिए न गीता पढ़ा सकते हैं, न पुराण पढ़ा सकते हैं, न बाइबल पढ़ाएंगे, आपका कुरान पढ़ाएंगे, लेकिन हिंदुओं का कोई ग्रंथ नहीं पढ़ाएंगे क्योंकि उसमें हकीकत नहीं है। उसको ये लोग काल्पनिक कहते हैं। भगवान राम को सोनिया ने काल्पनिक कहा था, तो इसलिए
नहीं, लेकिन राहुल गांधी तो बोल रहे हैं कि हम देश जोड़ने का काम कर रहे हैं, भारत जोड़ रहे हैं वो।
ऐसा देश जोड़ेंगे। उनके उनके बाप दादों ने कितना देश जोड़ा है, पाकिस्तान बना दिया, बांग्लादेश बना दिया। देखिए ये ये देश सोलह बार कटा लुटा पिटा, अब ये देश न कटेगा न लुटेगा न पिटेगा। अब किसी के माई की लाल की हैसियत नहीं है इस देश में। देखिए डोकलाम में इनके दादा कहो नाना कहो कुछ भी कह लो, नेहरू ब्राह्मणों में कोई वो नहीं होता, गोत्र नहीं होता, लेकिन ये सब मुस्लिम थे, अफगानिस्तान से आए, जम्मू कश्मीर, जम्मू कश्मीर से आए, आगरा, आगरा से इलाहाबाद में नहर में काम करते करते नेहरू हो गए। इन्होंने देखा यहाँ की बुद्धिजीवी कौन कौन है कि ब्राह्मण है, इसलिए इन्होंने अपने आप को ब्राह्मण अपना लिया। तो इसलिए ये लोग देशद्रोही हैं, इन्होंने देश के साथ गद्दारी की है। इंदिरा गांधी सन इकहत्तर में गई थी, नटवर सिंह जी महाराज जो आपके भरतपुर के उस समय सेक्रेटरी थे, विदेश राज सेक्रेटरी थे, जब उनके साथ गए तो अकबर की बाजार पर इंदिरा गांधी जी हाथ जोड़ के कहती हैं, जो काम आप अधूरा छोड़ के आए उनकी किताब पढ़ लीजिए, जो काम आप अधूरा छोड़ के उसको मैं पूरा कर रही हूँ। तो ये वो वो मुस्लिम हैं, ये देश के गद्दार लोग हैं, इन्होंने गद्दारी की है, इन्होंने हिंदुओं का अपमान किया है, इन्होंने केवल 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 Sanatan Dharma का अपमान करके अपने आप को बड़ा बनाया है। और आज कितने आतंकवादी इन्होंने प्रवेश किए। आज माई का लाल जो भी आतंकवादी आता है मारा जाता है कि नहीं, बताइए, कोई बच के जाता हो? आज बच के जाने की हैसियत नहीं है, क्योंकि ये मोदी युग है, ये योगी युग है उत्तर प्रदेश में, इसलिए ऐसी स्थिति नहीं है। ये बेईमान हैं स्वयं, कहते कुछ हैं करते कुछ हैं। ये इन्होंने इनसे जब गोत्र पूछा गया, इनको गोत्र का पता नहीं। जनेऊ करपात्री महाराज का आपने देखा हो तो जब इंदिरा गांधी जी मौजूद थी, उन्होंने जब संसद पे धरना प्रदर्शन किया तो इन्होंने 500 साधु मारे। कृपात्री महाराज जी का इन पर श्राप है, हे इंदिरा गांधी कि तेरा वंश ये कहेगा हम हिंदू हैं, कोट पे जनेऊ पहनेंगे, फिर भी कोई हिंदुस्तान वाला हिंदू नहीं मानेगा। तो ये तो देश के अपराधी हैं, इनको तो जेल के सींचों में होना चाहिए। कृपात्री महाराज जी का वचन है।
राहुल गांधी लेकिन बोलते हैं bjp से हमें सर्टिफिकेट थोड़ा चाहिए हिंदुत्व होने का, हम तो हैं।
bjp से हिंदुस्तान ने सर्टिफिकेट दे दिया ना, हरा के बिठा दिया, चालीस सांसद हैं, हिंदुस्तान ने सर्टिफिकेट दे दिया, bjp सर्टिफिकेट।
लेकिन वो तो बोल रहे हैं चौबीस में हम इंडिया गठबंधन इंडिया के तहत लेके आएंगे,
यह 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 ऐसे होंगे जैसे गधे के सिर से सींग गायब होगा, ऐसी स्थिति होगी इनकी, देख लेना। दो हज़ार चौबीस में भारी बहुमत, चार सौ प्लस हम लोग सरकार बनाएंगे, चार सौ प्लस एमपी के साथ सरकार बनाएंगे आदरणीय मोदी जी के नेतृत्व में।
और पचहत्तर साल बाद मोदी जी क्या करेंगे?
मोदी जी आ, मोदी जी का जो फैसला, ये तो बड़े लोगों का फैसला, उसमें मेरा कोई उसमें कुछ कहना नहीं है, क्योंकि आदरणीय मोदी जी हमारे आइकॉन हैं।
जय हो, घुमा दिया आपने। <laughs> तो मंत्री जी अब अगला सवाल मैं लेता हूं। Rajasthan में भी चुनाव है, यहाँ पर आपकी पार्टी क्यों नहीं मुख्यमंत्रियों का चेहरा डिक्लेयर कर रही है?
देखिए, आदरणीय मोदी जी हमारे आइकॉन हैं, और यहाँ अभी कल एक आप जैसे विशाल शर्मा पत्रकार पूछ रहे थे, बोले साहब आठ यहाँ मुख्यमंत्री के दावेदार हैं। मैंने कहा मुझे नहीं पता कितने दावेदार हैं, अब आप बता रहे हैं मैं मान लेता हूँ क्योंकि लोकतंत्र का चौथा स्तंभ है। बोले आठ में से आपको कौन सा अच्छा लगता है? मैंने कि नौवा मैं। मैंने इसलिए कहा कि मैं अच्छा लगता हूं कि मैंने आठ में से किसी एक का नाम ले लिया तो साथ मेरी यहां से वहां तक खिंचाई इतनी कर देंगे।
तो आप Rajasthan के मुख्यमंत्री बनने के,
अरे मुझे बनाए ना भाई, उत्तर प्रदेश ने विश्व में शासन किया है। भगवान राम, भगवान कृष्ण उत्तर प्रदेश में पैदा हुए, उत्तर प्रदेश वाले शासन अच्छा चलाना जानते हैं। और देखिए सृष्टि की रचना जब सतयुग में हुई तो काशी विश्वनाथ से हुई, और हमारे देश के प्रधानमंत्री उत्तर प्रदेश से, तो ऐसी स्थिति में हमारी हमारे राष्ट्रपति कोविंद जी पहले उत्तर प्रदेश से, तो उत्तर प्रदेश को मैनेज नहीं कर सकते। मैंने कहा भैया आठ में से किसी एक का नाम मैंने ले लिया तो मेरी यहाँ से और वहां तक फजीयत हो जाएगी लखनऊ तक, इसलिए मुझे मुख्यमंत्री बनाएंगे तो अच्छा रहेगा। मैंने इनसे हाथ जोड़ के ये कहा, बोले सर एक नाम बता दो। मैंने कि यही नाम है, मेरा नाम है।
तो मुझे लगता है इसीलिए आप Rajasthan के मैक्सिमम दौरे करते आ रहे हैं <laughs> इसीलिए आपका मूवमेंट मूवमेंट।
ये अच्छा आपके आपको मैं घी शक्कर का मैं मुझे मुख्यमंत्री यहाँ बनाया।
मेरी शुभकामनाएं रहेंगी रघुराज जी। आगे बढ़ता हूं मैं। उत्तर प्रदेश में जिस तरीके से मदरसों को लेकर तुष्टिकरण का आरोप लगता है सरकार पर, चूंकि आप श्रम सेवा योजन मंत्री हैं, मैं आपसे ये जानना चाहता हूं कि उत्तर प्रदेश में आज युवा बेरोजगार है, ऐसा विपक्ष बोल रहा है। बहुत सारी चीज़ों पर लाकर सिर्फ बेरोजगारी पर पकौड़े तलने तक की बात कही जाती है, धरना प्रदर्शन हो रहे हैं बहुत सारे जगहों पर। आपको नहीं लगता कि सरकार को रोटी कपड़ा मकान पर भी बात करने की आवश्यकता है, हिंदुत्व और तुष्टिकरण के अलावा?
देखिए, भारत सरकार ने बारह करोड़ शौचालय दिए, नौ करोड़ लोगों माताओं को गैस का कनेक्शन फ्री ऑफ कॉस्ट दिया है।
दो करोड़ तैतालीस लाख मकान दे दिए, दो करोड़ तैतालीस लाख प्रधानमंत्री और मुख्यमंत्री योजना के घर योजना के अंतर्गत। ये विपक्षी लोग, इनके पास कोई काम है नहीं, क्योंकि ये बेरोजगार हो गए हैं, इसलिए इनको कुछ ना कुछ कहना है। उत्तर प्रदेश के नहीं, देश के विपक्षी सारे बेरोजगार हैं। आदरणीय मोदी जी ने देश में बेरोजगार कर रखा है, आदरणीय योगी जी ने उत्तर प्रदेश में बेरोजगार कर रखा है, तो इनको कुछ ना कुछ कहना है ना। इनके पास कोई सवाल है नहीं।
हाँ, तो आप लोग तो आप लोग तो टारगेट लिए ना कि congress मुक्त भारत बनाना है हमें, तो आप बेरोजगार करने पे लगे हैं ना इनको।
हाँ, बनाना है, बिल्कुल बनाना है। का हाँ बिल्कुल, इनको ही बेरोजगार करना है। और बाकी बाकी जो है मजदूर है, उनको हमने देखिए उत्तर प्रदेश से पलायन बंद हो गया, हम उत्तर प्रदेश में घर भी दे रहे हैं, उत्तर प्रदेश में राशन फ्री दे रहे हैं, भारत में आदरणीय योगी जी पूरे रा, राशन फ्री दे रहे हैं। तो इसलिए हम तो पूरे भारत को चमकाने में लगे हुए हैं। इनके टाइम ये राशन कहाँ गया था, इनके टाइम ये गैस कहाँ गई थी, इनके टाइम ब्लैक होती थी, हर चीज़ ब्लैक होती थी, आज कोई चीज़ ब्लैक नहीं हो रही। आदरणीय मोदी जी ने दो सौ रुपये कम किए हैं गैस पे। तो देखिए, अगर वर्ल्ड मार्केट में जाना है, आज अर्थव्यवस्था में हम अठारहवें नंबर पे थे, फिर नौ पे आए, नौ से हम पाँच पे आ गए। अब आदरणीय मोदी जी ने संकल्प लिया है कि तीसरी बार जब सरकार बनेगी हम तीसरे नंबर पर रहेंगे, और चौथी बार जब सरकार बनेगी नंबर एक पर रहेंगे, हमारा रुपया डॉलर के ऊपर चलेगा। ये हम मैं वचन देता हूं, क्योंकि हमने चौरासी में कहा था मंदिर वहीं बनाएंगे, तारीख नहीं बताएंगे, तारीख हमको भी नहीं पता।
लेकिन विपक्ष कहता कि जो साढ़े चार सौ वाला सिलेंडर था आज बारह सौ रुपये में मिल रहा है।
देखिए, यदि वर्ल्ड लेवल में आप महंगाई देखेंगे, आज पाकिस्तान में देख लीजिए साढ़े तीन सौ रुपये लीटर पेट्रोल है, डीजल कितना महंगा है, ढाई सौ रुपये किलो वहाँ पर आटा है। हमारे यहाँ कोई महंगाई नहीं है। और आज ब्रिटिश में देख लीजिए, जिन्होंने हमारे ऊपर दो सौ साल शासन किया, उनकी भी स्थिति आ गई है लोन लेने की। आज अमेरिका की स्थिति भी ऐसी आ गई है, हमारी स्थिति नहीं है। हम लोगों को, हमने बाईस देशों को फ्री ऑफ कॉस्ट, श्रीलंका को हमने चालीस लाख बैरल तेल दिया है, अठारह हज़ार करोड़ रुपए दिए, हमने नेपाल को बाईस हज़ार करोड़ रुपए दिए, हमने भूटान को बारह हज़ार करोड़ रुपए फ्री ऑफ कॉस्ट दिए। आज तक हम बाबे, क्योंकि हम भामाशाह की श्रेणी में हैं मोदी जी के नेतृत्व में, आज विश्व में हमारा आकलन होता है, आज विश्व की चौधराहट हम कर रहे हैं। जी ट्वेंटी में देखिए आदरणीय मोदी जी ने अफ्रीका को भी जी ट्वेंटी में मिला दिया। किसी के माई के लाल की हैसियत नहीं थी कि अफ्रीका को मिला दे। आदरणीय मोदी जी के बात को कोई टाल पाया? कोई भी राष्ट्राध्यक्ष टाल पाया? आज कनाडा की भी हैसियत नहीं है, कनाडा को बिल में घुसेड़ घुसेड़ दिया है। तो इसलिए ना तो चाइना की है, पाकिस्तान की तो हैसियत नहीं, चाइना की हैसियत नहीं, हिंदुस्तान को आंख दिखा, जो आंख दिखाएगा हिंदुस्तान को वो रहेगा नहीं, नक्शे पर नजर नहीं आएगा। ये वचन देता हूं मैं आपको। आज वो भारत है, सशक्त भारत है, सशक्त सेना है आज भारत की।
मुझे लगता है bjp के नेता ही मार के भगा देंगे उन लोगों को। आप तो ऐसे अग्रेशन में बात करें मंत्री जी।
अगला सवाल मैं Rajasthan से ले रहा हूं, चूंकि 24 से पहले सेमीफाइनल Rajasthan में है और गहलोत साहब बोल रहे हैं कि मैंने जो महंगाई राहत कैंप लेके आया हूं मैं, इससे जनता को डायरेक्ट फायदा पहुंचा है। मोदी जी ने तो कुछ किया नहीं, मोदी जी ने गैस को दाम बढ़ा दिए, पेट्रोल के दाम बढ़ा दिए, सारी चीज़ों में महंगाई बढ़ा दी, और हम तो राहत महंगाई कैंप चलाकर जनता की सेवा कर रहे हैं और हम पुनः रिपीट कर रहे हैं।
रोहित जी, मैं आपके माध्यम से कहना चाहता हूं, आदरणीय गहलोत जी हमारे बड़े भाई हैं, उनको वृद्धाश्रम जाना चाहिए, भजन करना चाहिए। उन्होंने जो पाप किए हैं 40-50 साल में, उन पापों का प्रायश्चित करना चाहिए। अब 80 साल की उम्र में मुख्यमंत्री बनने का सपना छोड़ दें, क्योंकि 80 साल के बाद अरे भाई आपने 50 साल में 60 साल में जो पाप किए हैं उनको धो यार, जाके वृद्धाश्रम में रहिए ठाट से, वहाँ जाके अपनी सेवा कराइए। और माला उन पर कंठी माला ना हो तो मैं लेके आऊँगा, मथुरा से लेके आऊँगा, वहीं से अपने साधु संत को लेकर आऊंगा, उनको कंठी माला का वो दिलवाऊंगा, जिससे वृद्धाश्रम उनकी सेवा हो सके। अब वो छोड़ दें सपना, अब वो मुंगेरी लाल के सपने, हसीन सपने न देखें। भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनने जा रही है 110%।
चलिए अब अगला सवाल आपके फिर दिल से ही कि अगर Raghuraj Singh आज नेता नहीं होते, मंत्री नहीं होते तो क्या होते?
देखिए, मैं गोल्ड मेडलिस्ट हूँ, टेंथ में, ट्वेल्थ में और ग्रेजुएशन में गोल्ड मेडलिस्ट हूँ। मैं फिलोसफी से पीएचडी हूँ, तो इसलिए कहीं ना कहीं कोई अधिकारी तो होता ही, इतना तो होता ही, क्योंकि मेरे सपने कभी छोटे नहीं रहे। मेरे घर परिवार में या तो किसान हैं या फिर ए ग्रेड के सब अधिकारी हैं। कोई लेफ्टिनेंट जनरल है, कोई कर्नल है, कोई ब्रिगेडियर है, कोई कैप्टन है, कोई जज है, तो या तो ए ग्रेड के अधिकारी हैं या फिर किसान हैं। बीच में चपरासी या कारकुन, यानी बीच की श्रेणी कोई नहीं है।
फिर भी मतलब देश की सेवा में ही रहने का मन था आपका, तो इसीलिए भगवान ने आपको, ईश्वर ने <laughs> सेवा ही दे दिया है।
देश की सेवा में रहता हूँ।
चलिए अब हम आपसे कुछ रैपिड फायर करेंगे। एक वर्ड में बोलूँगा, आपको भी उसी वर्ड में जवाब देना है। नेता,
नेता का काम है सेवा भाव।
bjp,
bjp का मतलब है राष्ट्र। यदि राष्ट्र सबल है तो bjp है।
और प्रदेश,
प्रदेश सबल है तभी तो हम हैं,
और खासकर उत्तर प्रदेश,
खासकर उत्तर प्रदेश। विश्व में आप देखिए, विश्व का अगर मानचित्र आप ले लेंगे तो उत्तर प्रदेश उत्तम प्रदेश है, हार्ट ऑफ अर्थ है उत्तर प्रदेश, क्योंकि सृष्टि की रचना काशी विश्वनाथ से हुई है। माँ पार्वती को शिव भगवान ने उंगली पकड़े कहा था, हे पार्वती, आज से मैं सृष्टि की रचना करने जा रहा हूँ। लोगों को ज्ञान नहीं है।
और मंत्री जी हिंदुत्व
हिंदुत्व तो सदैव रहेगा, जीवित रहेगा, इसको तो कोई मार नहीं सकता।
जीवित रहेगा, और जो आपने ये गमछा ओढ़ रखा भगवा,
जी, भगवा सदैव रहेगा, भगवा के कारण ही तो हम हैं।
चलिए आपको देश की जनता सुन रही है, आपके प्रदेश की भी जनता सुन रही है, क्या आप मैसेज देना चाहेंगे?
देखिए, मैं यही कहूँगा, आदरणीय Rajasthan की जनता जनार्दन से, क्योंकि भारत भारत के भाग्य विधाता हैं, Rajasthan के भाग्य विधाता हैं, अपना चुनाव करें, भारतीय जनता पार्टी को लाएं, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी ही एक ऐसी पार्टी है जो कि देश में, प्रदेश में अमन चैन ला सकती है। बाकी सब लोग तो केवल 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 सेकुलरिज्म की झूठी बात करते हैं और तुष्टिकरण की झूठी बात करते हैं, जो कि तुष्टिकरण शब्द विश्व में कहीं था नहीं, इन्होंने ज़बरदस्ती से कम्युनिस्टों ने ला के खड़ा कर दिया। इसलिए मेरा आ, क्योंकि Rajasthan भी आज उत्तर प्रदेश, पहला जैसा उत्तर प्रदेश था ऐसा Rajasthan हो गया है। मैं जब कभी आता था अच्छा लगता था, लेकिन अब तो लगता है कि आज यहाँ पाँच मार दिए, आज बारह मार दिए, तो ऐसी स्थिति बन रही है। तो मेरा तो यही Rajasthan की जनता से चरणों में वंदन नव अभिनंदन करते हुए निवेदन करूंगा कि भारतीय जनता पार्टी को लाएं। जैसे उत्तर प्रदेश में कायाकल्प हुई है, वैसे ही Rajasthan में कायाकल्प होगी। कौन मुख्यमंत्री बनेगा, कौन मंत्री बनेगा, सबको सोचते हुए आदरणीय प्रधानमंत्री मोदी जी के ऊपर निर्णय छोड़ के और हम सब राष्ट्र के निर्माण में जुट जाएं, इतना ही कहते अपनी वाणी को विराम देता हूं। जय हिंद।
बहुत बहुत धन्यवाद। ये थे Thakur Raghuraj Singh जी, जिन्होंने अपनी दिल की बात बहुत बेबाकी से रखी और मुझे लगता है बेबाकी के लिए ही जाने जाते हैं। तो आज के इस खास कार्यक्रम में इतना ही। ताज़ा तरीन खबरों के लिए आप बने रहिए Navtej TV के साथ। नमस्कार।